हेलो नमस्कार दोस्तों, तो कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूं आप लोग बहुत ही अच्छे होंगे। तो दोस्तों पिछला वीडियो में मैंने आपको बताया था कि Paytm पेमेंट्स बैंक 15 मार्च को बंद होने जा रहा है। तो दोस्तों Paytm पेमेंट्स बैंक तो बंद हो जाएगा, लेकिन दोस्तों Paytm को आप यूज कैसे करेंगे? तो दोस्तों यूज करने के लिए दोस्तों उसमें आपको नया Bank account को ऐड करना पड़ेगा। तो दोस्तों Bank account को कैसे ऐड करते हैं, उसका क्या प्रोसेस होता है, तो दोस्तों इस video mein मैं आपको यही बताऊंगा। तो दोस्तों इस वीडियो को पूरा देखिएगा। और दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले आपसे एक छोटा सा रिक्वेस्ट है कि इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और वीडियो पसंद आने पर वीडियो को भी लाइक कर दीजिएगा। तो चलिए दोस्तों हम आपको मोबाइल का स्क्रीन पर ले चलते हैं और हम आपको Paytm एप्लीकेशन में नया Bank account को ऐड करके दिखाते हैं।
तो ये रहा हमारा Paytm का एप्लीकेशन, इसको हम ओपन कर देंगे। तो दोस्तों Paytm एप्लीकेशन को ओपन करेंगे तो इस तरह से दोस्तों इंटरफेस दिखेगा। तो यहाँ पे आपको दिख रहा होगा यूपीआई सेटिंग्स, तो दोस्तों इस पे हम क्लिक कर देंगे। यूपीआई सेटिंग्स पे क्लिक करने के बाद दोस्तों नीचे स्क्रॉल करेंगे, यहाँ पे आपको दिख रहा होगा Paytm पेमेंट्स बैंक जो कि पहले साइड है, और यहाँ पे इंपॉर्टेंट नोटिस है जो कि दोस्तों Paytm पेमेंट्स बैंक 15 मार्च को बंद हो जाएगा उसके बारे में लिखा हुआ है। और यहाँ पे ऐड Bank account लिखा हुआ है, तो दोस्तों हम ऐड Bank account पे क्लिक कर देंगे। तो ऐड Bank account पे क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे आपको दिख रहा होगा सेलेक्ट your bank. तो दोस्तों आपका अकाउंट जिस भी बैंक में है उस बैंक को आप सिलेक्ट कर लीजिएगा। तो दोस्तों हम अपना Bank account को सिलेक्ट कर लेते हैं। तो दोस्तों देख सकते हैं ये रहा हमारा बैंक दक्षिण Bihar ग्रामीण बैंक, तो इस पर हम क्लिक कर देंगे। उसके बाद दोस्तों आपका जो मोबाइल नंबर लिंक रहेगा तो ऑटोमेटिक यहाँ पे दोस्तों लिंक हो जाएगा। आपका जो मोबाइल नंबर है उस बैंक से लिंक होना चाहिए, तभी दोस्तों आप अपने Paytm में बैंक को ऐड कर सकते हैं। उसके बाद दोस्तों रिसीव मनी पर क्लिक कर देना है। उसके बाद देख सकते हैं congratulations now receive money from any UPI, और यहाँ पे नीचे ओके गो it लिख रहा है, तो ओके गो it पर क्लिक कर देना है। तो दोस्तों देख सकते हैं यहाँ पे आ रहा है Bank account added successfully Dakshin Bihar Gramin bank. तो दोस्तों हमारा जो Bank account है दोस्तों अब ऐड हो चुका है। तो दोस्तों Bank account add होने के बाद आपको सिंपल इस तरह से बैक आ जाना है। उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पे दिख रहा होगा लिखा हुआ यूपीआई सेटिंग्स, तो इस पर आपको क्लिक कर देना है। तो दोस्तों क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे दिख रहा होगा Bank account, दोस्तों जो बैंक मैंने ऐड किया था, तो दोस्तों इस पर हम क्लिक कर देंगे। क्लिक करने के बाद दोस्तों देख सकते हैं यहाँ पे default bank to receive money set किया हुआ है। मतलब दोस्तों हमारे Paytm में जो भी पैसा भेजेगा दोस्तों तो वो पैसा अब Paytm पेमेंट्स बैंक में नहीं जाएगा, बल्कि दोस्तों जिस बैंक को मैंने ऐड किया था इस बैंक में पैसा अब जमा होगा, रिसीव होगा। तो दोस्तों अब आपको यूपीआई पिन सेट करना है दोस्तों, क्योंकि दोस्तों जब आप अपने Paytm से अपने Bank account से लेन देन करेंगे तो उसके लिए दोस्तों यूपीआई पिन की ज़रूरत होती है। यूपीआई पिन सेट करने के लिए दोस्तों सेट पिन पे क्लिक कर देना है।
सेट पिन पे क्लिक करने के बाद दोस्तों आप जिस बैंक को यहाँ पे ऐड किए हैं उसी बैंक का एटीएम का नंबर और एक्सपायरी डेट दोस्तों आपको डालना है। तो चलिए दोस्तों हम अपना एटीएम का नंबर और एक्सपायरी डेट डाल देते हैं। तो दोस्तों हम अपना एटीएम का नंबर और डेट डाल दिए हैं। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे दिख रहा होगा प्रोसीड, इस पर क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको ओटीपी से वेरिफिकेशन करेगा ऑटोमेटिक, तो वेट करेंगे इसके लिए। तो देखिए दोस्तों ऑटोमेटिक वेरीफाइड कर लिया है ओटीपी से। उसके बाद दोस्तों सेट सिक्स डिजिट यूपीआई पिन दिख रहा होगा। तो दोस्तों मुझे अब यूपीआई पिन को सेट कर देना है। तो दोस्तों हम अपना सिक्स डिजिट का यूपीआई पिन को सेट कर लेते हैं। तो देख सकते हैं दोस्तों हमारा यूपीआई पिन सक्सेसफुली सेट हो चुका है। तो दोस्तों अब आपका काम हो गया है।
तो दोस्तों अगर आप अपना यूपीआई पिन को बदलना चाहते हैं तो दोस्तों यहाँ पे चेंज लिखा हुआ है, चेंज पे क्लिक करके अपना यूपीआई पिन को बदल सकते हैं। और दोस्तों अगर आप चाहते हैं कि हम इस बैंक के जगह किसी और बैंक को ऐड करें या फिर इस बैंक को हम यहाँ से रिमूव कर दें तो उसके लिए दोस्तों आपको यहाँ पे थ्री डॉट दिख रहा होगा, थ्री डॉट पे क्लिक करना होगा। उसके बाद दोस्तों आपको रिमूव अकाउंट पे क्लिक करना होगा। तो इस पर आपको क्लिक करके यहाँ पे दोस्तों आएगा यस, तो यस पे आपको क्लिक करना होगा। जैसे ही आप यस पे क्लिक करेंगे तो दोस्तों आपका जो बैंक है वो बैंक दोस्तों हट जाएगा, रिमूव हो जाएगा। एक बात और मैं आपको बताना चाहता हूँ दोस्तों, तो इसके लिए आपको बैक करना है। बैक करने के बाद दोस्तों जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं कि यहाँ पे पहले से बैंक ऐड किया हुआ है जो मैंने ऐड किया था। अगर आप चाहते हैं कि हम एक बैंक से ज़्यादा बैंक को हम ऐड करें Paytm में, तो दोस्तों उसके लिए आपको यहाँ पे ऐड Bank account दिख रहा है, तो इस पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे इस पर क्लिक करेंगे दोस्तों तो जो प्रोसेस मैंने बताया था शुरुआत में नया बैंक को ऐड करते समय, उसी प्रोसेस को दोस्तों आपको फॉलो करना है। तो दोस्तों आपका जो बैंक है वो ऐड हो जाएगा।
तो उम्मीद करता हूं दोस्तों यह वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिएगा। और दोस्तों इस वीडियो को आप अपने फ्रेंड और फैमिली के पास शेयर जरूर कीजिएगा। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।